हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल mvworldfact पर। दोस्तों, जब भी दुबई का नाम आता है तो हमारे दिमाग में बुर्ज खलीफा जैसी गगनचुंबी इमारतों, आलीशान मल्टी स्टोर, बड़े बड़े मॉल, पाम जुमेरा आइलैंड और बेहतरीन सड़कों पर दौड़ती चमचमाती कारों की तस्वीरें नाचने लगती हैं। दुनिया के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक ये शहर है। जी हाँ दोस्तों, ये शहर दुनिया का एक बड़ा ग्लोबल शहर और व्यापार का प्रमुख केंद्र बन गया। महंगे से महंगा और अच्छे से अच्छा ब्रांड मौजूद है इस खूबसूरत शहर में। इसकी खूबसूरती से रूबरू होने हर साल हजारों टूरिस्ट यहाँ घूमने आते हैं। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि यह शहर हमेशा से ही इतना खूबसूरत रहा होगा? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आज से तीस साल पहले तक इस शहर की तस्वीर आज से बहुत ज्यादा अलग थी। माना जाता है कि इस दुबई शहर को अठारह सौ तैंतीस में बसाया गया था और इसे बसाने वाले जनजाति थी यास। इस जनजाति के आठ सौ सदस्यों ने इस शहर को बसाया था। माना जाता है कि यह इलाका एक समय मोतियों और फिशिंग का केंद्र बन गया था। आज भी लोग इस शहर के फलने फूलने का श्रेय दुबई के प्रवासी कामगारों को देते हैं। इस चमचमाते शहर में आज से तीस साल पहले तक सिर्फ धूल उड़ती नजर आती थी। आज भले ही इस शहर में गगनचुंबी इमारतों की कोई कमी नहीं है, लेकिन एक समय ऐसा भी था जब यहाँ दूर दूर तक एक या दो मंजिला मकान दिखाई देते थे। दुबई एक दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को ब्रिटेन से आज़ाद हुआ। इसके बाद अगले ही दिन यानी दो दिसंबर को छह राज्यों ने एक फेडरल गठबंधन बना लिया था, जिसमें दुबई के साथ अबू धाबी, शारजहां, उम्मुल क्वैन और अल फुजैरा शामिल थे। इसके बाद इस संघ में दस फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर को सातवां राज्य रास अल खैमा जुड़ गया और इन सात राज्यों के संघ की राजधानी बना अबू धाबी। आज भले ही यहाँ की करेंसी दिरहम है, लेकिन अंग्रेजों के शासनकाल में यहाँ भारतीय रुपया ही चलता था। इसी मुद्रा में यहाँ लेन देन किया जाता था। उन्नीस सौ उनसठ में यहाँ की करेंसी खाड़ी रुपया कहलाई जाती थी। तब इसकी कीमत भारतीय रुपए के ही बराबर थी। आज़ादी के बाद दुबई सहित और राज्यों ने अपनी मुद्रा चलानी शुरू कर दी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि दुबई के लोग मोतियों का व्यापार करते थे, लेकिन जब जापानियों ने आर्टिफिशियल मोती बनाना शुरू किया तो अमेरिकी मोतियों की मांग कम होने लगी और फिर यहाँ से मोतियों का व्यापार लगभग खत्म ही हो गया। जब यहाँ तेल की खोज हुई तो उसके बाद यहाँ के लोगों ने मोतियों का कारोबार बिल्कुल ही बंद कर दिया। उन्नीस सौ इकहत्तर में अंग्रेजों से आज़ादी पाने के बाद यहाँ तेल का प्रोडक्शन अचानक बढ़ गया। इस तेल की वजह से यहाँ की इकोनॉमी को बल मिला और देखते ही देखते दुबई व्यापार का केंद्र बन गया। आज दुबई में प्रवासी लोगों में सबसे ज़्यादा संख्या पाकिस्तानी और भारतीय लोगों की ही है। इन सभी को दुबई का रास्ता दिखाने का श्रेय पाकिस्तानी फिल्म लेखक रियाज बटलावी को जाता है। उन्होंने साल उन्नीस सौ उनासी में यह अंदाज़ा लगाया था कि आने वाले समय में दुबई की स्थिति मजबूत होने वाली है। यही सोचकर उन्होंने दुबई की आज़ादी के आठ साल बाद एक फिल्म बनाई जिसका नाम था दुबई चलो। ये फिल्म इतनी सफल रही कि इसे आज भी पाकिस्तान की सबसे हिट फिल्मों में से एक माना जाता है। बता दें कि साल दो हज़ार इक्कीस में किए गए तरह तरह के सर्वेस के अनुसार संयुक्त अरब अमीरात की टोटल पॉपुलेशन में चालीस प्रतिशत भारतीय और पाकिस्तानी हैं। यहाँ की नब्बे लाख निन्यानवे हज़ार जनसंख्या में करीब अट्ठाईस लाख भारतीय और लगभग तेरह लाख पाकिस्तानी हैं। यहाँ दो हज़ार पाँच और दो हज़ार छह में बुर्ज खलीफा, दुबई मॉल और दुबई मेट्रो जैसे मेगा डेवलपमेंट्स की घोषणा की गई, लेकिन दुर्भाग्य से दो हज़ार आठ में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस सामने खड़ा हो गया। इस फाइनेंशियल क्राइसिस के बावजूद इन बड़े प्रोजेक्ट्स को समय पर पूरा किया गया। इन सबके अलावा यहाँ दुबई मेट्रो को एक बड़ी सफलता माना जाता है। जब दुबई मेट्रो की चर्चा शुरू हुई तब किसी को यकीन नहीं था कि जिस देश में पेट्रोल पानी से ज़्यादा सस्ता है वहाँ के लोग निजी लग्जरी कारों से ज़्यादा मेट्रो को प्राथमिकता देंगे। लेकिन ये प्रोजेक्ट कामयाब रहा क्योंकि पेट्रोल जितना सस्ता है उतना ही ज़्यादा गाड़ियाँ हैं इस शहर में, और जितनी गाड़ियाँ हैं उतना ही जाम है। इस जाम से बचकर अपना समय बचाने के लिए लोग दुबई मेट्रो का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।